नमस्कार, मैं डॉ.अनिता सिंह Kuch Kisse Kuch Kahaniyan कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, बचपन की स्मृतियों में अपनी पहली साइकिल की स्मृति भी ज़रूर होती है। आपने साइकिल चलाना कब सीखा था? आपके पिताजी ने सिखाया था, बड़े भाई ने या बहन ने, या स्कूल के किसी दोस्त ने? मुझे तो साइकिल मेरी बचपन की दोस्त अमृता ने सिखाया था। स्कूल और विश्वविद्यालय तक की पढ़ाई में यह विद्या मेरे बहुत काम आई और जब बाद में मैंने टू व्हीलर सीखा तो जाहिर है मुझे वो मेरी दोस्त भी शिद्दत से याद आई। दोस्तों, आपके पास भी आपके साइकिल चलाने के तमाम किस्से होंगे। दोस्तों, ये कहानी उस दौर की है जब साइकिल रखना भी बड़ी शान की बात थी। लगभग 80-90 वर्ष पुरानी कहानी है ये। पर वो समय ऐसा था कि एक व्यक्ति की साइकिल पूरे मोहल्ले के लोग मांग कर चलाया करते। कहते हैं ना, साहित्य हमारे जीवन के प्रत्येक पल को, प्रत्येक अनुभव को दर्ज करता है। प्रेमचंद के ही समकालीन कथाकार सुदर्शन की कहानियाँ भी लोगों में बहुत लोकप्रिय थीं। आप में से ज़्यादातर लोगों ने यह कहानी स्कूल के पाठ्यक्रम में भी ज़रूर पढ़ी होगी। तो आइए उन पलों को फिर से जिएं और अपने साइकिल चलाने के उन पुराने किस्सों की याद को ताज़ा करें। बचपन की स्मृतियों के दरवाजे पर दस्तक देती यह कहानी आपको उन गलियारों और रास्तों पर ले जाएगी जहां आपने पहले पहल साइकिल चलाई थी। चलिए सुने लेखक सुदर्शन जी की कहानी CYCLE KI SAVARI। भगवान ही जानता है कि जब मैं किसी को CYCLE KI SAVARI करते या हारमोनियम बजाते देखता हूँ तब मुझे अपने ऊपर कैसी दया आती है। सोचता हूँ भगवान ने ये दोनों विद्याएं भी खूब बनाई हैं। एक से समय बचता है, दूसरी से समय कटता है। मगर तमाशा देखिए, हमारी किस्मत में कलयुग की ये दोनों विद्याएं नहीं लिखी गईं। न तो साइकिल चला सकते हैं, न बाजा ही बजा सकते हैं। पता नहीं कब से यह धारणा हमारे मन में बैठ गई है कि हम सब कुछ कर सकते हैं, मगर ये दोनों काम नहीं कर सकते। शायद 1932 की बात है कि बैठे-बैठे ख्याल आया कि चलो साइकिल चलाना सीख लें, और इसकी शुरुआत यूँ हुई कि हमारे लड़के ने चुप-चुपाते में यह विद्या सीख ली और हमारे सामने से सवार होकर निकलने लगा। अब आपसे क्या कहें कि लज्जा और घृणा के कैसे कैसे ख्याल हमारे मन में उठे। सोचा, क्या हम ही ज़माने भर के फिसड्डी रह गए हैं? सारी दुनिया चलाती है, जरा जरा से लड़के चलाते हैं, मूर्ख और गंवार चलाते हैं। हम तो परमात्मा की कृपा से फिर भी पढ़े लिखे हैं, क्या हम ही नहीं चला सकेंगे?
आखिर इसमें मुश्किल क्या है? कूद कर चढ़ गए और ताबड़तोड़ पाँव मारने लगे। और जब देखा कि कोई राह में खड़ा है, तब टन टन करके घंटी बजा दी। न हटा तो क्रोधपूर्ण आँखों से उसकी तरफ़ देखते हुए निकल गए। बस यही तो सारा गुर है इस लोहे की सवारी का, कुछ ही दिनों में सीख लेंगे। बस महाराज, हमने निश्चय कर लिया कि चाहे जो हो जाए, परवाह नहीं। दूसरे दिन हमने अपने फटे पुराने कपड़े तलाश किए और उन्हें ले जाकर श्रीमती जी के सामने पटक दिया कि इनकी ज़रा मरम्मत तो कर दो। श्रीमती जी ने हमारी तरफ़ अचरज भरी दृष्टि से देखा और कहा, इन कपड़ों में अब जान ही कहाँ है कि मरम्मत करूँ? इन्हें तो फेंक दिया था, आप कहाँ से उठा लाए? जाइए, वहीं जाकर डाल आइए। हमने मुस्कुराकर श्रीमती जी की तरफ़ देखा और कहा, तुम हर समय बहस ना किया करो। आखिर मैं इन्हें ढूंढ कर लाया हूँ तो ऐसे ही तो नहीं उठा लाया। कृपा करके इनकी मरम्मत कर ही डालो। मगर श्रीमती जी बोली, पहले बताओ इनका क्या बनेगा? हम चाहते थे कि घर में किसी को कानों कान खबर ना हो और हम साइकिल सवार बन जाएँ। और इसके बाद जब इसके पंडित हो जाएँ, तब एक दिन जहांगीर के मकबरे को जाने का निश्चय करें। घर वालों को तांगे में बिठा दें और कहें, तुम चलो, हम दूसरे तांगे में आते हैं। और जब वे चले जाएँ, तब साइकिल पर सवार होकर उनको रास्ते में मिले। हमें साइकिल पर सवार देखकर उन लोगों की क्या हालत होगी, हैरान हो जाएँगे, आँखें मल मल कर देखेंगे कि कहीं कोई और तो नहीं। परंतु हम हम गर्दन टेढ़ी करके दूसरी तरफ़ देखने लग जाएँगे, जैसे हमें कुछ मालूम ही नहीं है और जैसे यह सवारी हमारे लिए साधारण बात है। पर झक मारकर बताना पड़ा कि रोज रोज तांगे का खर्च मारे डालता है। हम तो अब साइकिल चलाना सीखेंगे। श्रीमती जी ने बच्चे को सुलाते हुए हमारी तरफ़ देखा और मुस्कुराकर बोली, मुझे तो आशा नहीं कि यह बेल आपसे मत्थे चढ़ सके। खैर, यत्न करके देख लीजिए, मगर इन कपड़ों से क्या बनेगा? हमने ज़रा रौब से कहा, आखिर साइकिल से एक दो बार गिरेंगे या नहीं, और गिरने से कपड़े फटेंगे या नहीं? जो मूर्ख हैं वो नए कपड़ों का नुकसान कर बैठते हैं, जो बुद्धिमान है वो पुराने कपड़ों से काम चलाते हैं। मालूम होता है हमारी इस युक्ति का कोई जवाब हमारी स्त्री के पास नहीं था, क्योंकि उन्होंने उसी समय मशीन मंगवाकर उन कपड़ों की मरम्मत शुरू कर दी। हमने इधर बाजार जाकर दवा के दो डिब्बे खरीद लिए कि चोट लगते ही उसी समय इलाज किया जा सके। इसके बाद जाकर एक खुला मैदान तलाश किया ताकि दूसरे दिन से साइकिल सवारी का अभ्यास किया जा सके। अब यह सवाल हमारे सामने था कि उस्ताद किसे बनाए। इसी उधेड़बुन में बैठे थे कि तिवारी लक्ष्मी नारायण आ गए और बोले, क्यों भाई, हो जाए एक बाजी शतरंज की।
हमने जवाब दिया, नहीं साहब, आज तो जी नहीं चाहता। तिवारी जी ने कहा, क्यों? यदि जी न चाहे तो क्या करें? यह कहते कहते हमारा गला भर आया। तिवारी जी का दिल पसीज गया। हमारे पास बैठकर बोले, अरे भाई, मामला क्या है? पत्नी से झगड़ा तो नहीं हो गया? हमने कहा, तिवारी भैया, क्या कहें? सोचा था लाओ CYCLE KI SAVARI सीख लें, मगर कोई ऐसा आदमी दिखाई नहीं देता जो हमारी सहायता करे। बताओ, है कोई ऐसा आदमी तुम्हारे ख्याल में? तिवारी जी ने हमारी तरफ बेबसी की आंखों से ऐसे देखा मानो हमें कोई खजाना मिल रहा है और वे खाली हाथ हैं। बोले, मेरी मानो तो यह रोग ना पालो, अब इस उम्र में साइकिल पर चढ़ोगे? और यह भी कोई सवारियों में सवारी है कि डंडे पर बैठे हैं और पाँव चला रहे हैं। अजी लानत भेजिए इस ख्याल पर, चलिए एक बाजी खेलें। मगर हमने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली थी। साफ समझ गए कि ये तिवारी ईर्ष्या की आग में फूका जाता है। मुंह फुलाकर हमने कहा, भाई तिवारी जी, हम तो ज़रूर सीखेंगे, कोई आदमी बताओ। आदमी तो है एक ऐसा, मगर वह मुफ्त में नहीं सिखाएगा, फीस लेगा, दे सकोगे? तिवारी ने कहा। हमने पूछा, कितने दिन में सिखा देगा? तिवारी जी ने कहा, दस बारह दिनों में। और फीस क्या लेगा हमसे? तिवारी ने कहा, औरों से पचास लेता है, तुमसे बीस ले लेगा, हमारी खातिर। हमने सोचा, दस दिन सिखाएगा और बीस रुपए लेगा। दस दिन बीस रुपए, बीस रुपए दस दिन, यानी कि दो रुपए रोजाना, अर्थात साठ रुपए महीना, और वो भी केवल एक दो घंटे के लिए। ऐसी तीन चार ट्यूशनें मिल जाएं तो ढाई तीन सौ रुपये मासिक हो जाएंगे। हमने तिवारी जी से इतना ही कहा कि जाओ, जाकर मामला तय कराओ। मगर जी में खुश हो रहे थे कि एक बार साइकिल चलाना सीख गए तो एक ट्रेनिंग स्कूल खोल दें और तीन चार सौ रुपये मासिक कमाने लगेंगे। इधर तिवारी जी मामला तय करने गए, इधर हमने यह शुभ समाचार जाकर श्रीमती जी को सुना दिया कि कुछ दिनों में हम लोग ऐसा स्कूल खोलने वाले हैं जिससे तीन चार सौ रुपये मासिक आमदनी होगी। श्रीमती जी बोली, तुम्हारी इतनी उम्र हो गई मगर ओछापन न गया। अरे पहले खुद तो सीख लो, फिर स्कूल खोलना। मैं तो समझती हूँ कि तुम ही ना सीख सकोगे, दूसरों को सिखाना तो बड़ी दूर की बात है। हमने बिगड़ कर कहा, यह बड़ी बुरी बात है कि हर काम में टोक देती हो। हमसे बड़े बड़े सीख रहे हैं तो क्या हम ना सीख सकेंगे? पहले तो शायद सीखते या नहीं सीखते, पर अब अब तुमने जो टोका है तो ज़रूर सीखेंगे। तुम भी क्या कहोगी? श्रीमती जी बोली, अरे मैं तो चाहती हूँ कि तुम हवाई जहाज़ चलाओ, यह साइकिल क्या चीज़ है? मगर तुम्हारे स्वभाव से डर लगता है, एक बार गिरोगे तो देख लेना, साइकिल वहीं फेंक फाक कर चले आओगे।
इतने में तिवारी जी ने बाहर से आवाज़ दी। हमने बाहर जाकर देखा तो उस्ताद साहब खड़े थे। हमने शरीफ विद्यार्थियों के समान श्रद्धा से हाथ जोड़कर प्रणाम किया और चुपचाप खड़े हो गए। तिवारी जी बोले, यह तो बीस पर मान ही नहीं रहे थे, बड़ी मुश्किल से मनाया है, पेशगी लेंगे, कहते हैं सीखने के बाद पीछे से कोई देता ही नहीं। अरे भाई, हम देंगे, दुनिया लाख बुरी है, मगर फिर भी भले आदमियों से खाली नहीं है। यह बस चलाना सिखा दें, फिर देखें हम इनकी क्या क्या सेवा करते हैं। मगर उस्ताद साहब नहीं माने, बोले फीस पहले लेंगे। हमने भी कहा, और यदि आपने नहीं सिखाया तो? उस्ताद जी ने कहा, नहीं सिखाया तो फीस लौटा देंगे। हमने कहा, और यदि नहीं लौटाया तो? इस पर तिवारी जी ने कहा, अरे साहब, क्या यह तिवारी मर गया है? शहर में रहना हराम कर दूं, बाजार में निकलना बंद कर दूं, फीस लेकर भाग जाना कोई हंसी खेल है क्या? जब हमें विश्वास हो गया कि इसमें कोई धोखा नहीं है, तब हमने फीस के रुपए लाकर उस्ताद को भेंट कर दिए और कहा, उस्ताद कल सवेरे ही आ जाना, हम तैयार रहेंगे। इस काम के लिए कपड़े भी बनवा लिए, गिर पड़े तो चोट पर लगाने के लिए दवा भी खरीद लिया, और हाँ, हमारे पड़ोस में जो मिस्त्री रहता है उससे साइकिल भी मांग ली है। आप सवेरे ही चले आएँ तो हरि का नाम लेकर शुरू कर दें। तिवारी जी और उस्ताद जी ने हमें हर तरह से तसल्ली दी और चले गए। इतने में हमें याद आया कि एक बात कहना तो भूल ही गए। नंगे पांव भागे और उन्हें जाकर बाजार में पकड़ा। वे हैरान थे। हमने हाफते हाफते कहा, उस्ताद हम शहर के पास नहीं सीखेंगे, लॉरेंस बाग में जो मैदान है वहाँ सीखेंगे। वहाँ एक तो भूमि नरम है, चोट कम लगती है, दूसरे वहाँ कोई देखता नहीं है। अब रात को आराम की नींद कहाँ। बार बार चौंकते थे और देखते थे कि कहीं सूरज तो नहीं निकल आया। सोते थे तो साइकिल के सपने आते थे। एक बार देखा कि हम साइकिल से गिरकर जख्मी हो गए हैं। साइकिल आप से आप हवा में चल रही है और लोग लोग हमारी तरफ आंखें फाड़ फाड़ के देख रहे हैं। और जब आंखें खुली तो दिन निकल आया था। जल्दी से जाकर वो पुराने कपड़े पहन लिए, दवा का डिब्बा साथ में लिया और नौकर को भेजकर मिस्त्री से साइकिल मंगवा ली। इसी समय उस्ताद साहब भी आ गए और हम भगवान का नाम लेकर लॉरेंस बाग की ओर चल पड़े। लेकिन अभी घर से निकले ही थे कि एक बिल्ली ने रास्ता काट दिया और एक लड़के ने छींक दिया। क्या कहें, क्या कहें कि हमें कितना क्रोध आया उस नामुराद बिल्ली पर और उस बदमाश लड़के पर। मगर क्या करते, दांत पीस कर रह गए। एक बार फिर भगवान का पावन नाम लिया और आगे बढ़े।
पर बाज़ार में पहुंचकर देखते हैं कि हर आदमी हमारी तरफ़ देख रहा है और हंस रहा है। अब हम हैरान कि बात क्या है। सहसा हमने देखा कि हमने जल्दी और घबराहट में पाजामा और अचकन दोनों उल्टे पहन लिए हैं और लोग इसी पर हंस रहे हैं। भाई, सिर मुड़ाते ही ओले पड़े। हमने उस्ताद से माफ़ी मांगी और घर लौट आए, यानी कि हमारा पहला दिन मुफ़्त में गुजरा। दूसरे दिन फिर निकले। रास्ते में उस्ताद साहब बोले, मैं एक गिलास लस्सी पी लूँ, आप ज़रा साइकिल को थामिए। उस्ताद साहब लस्सी पीने लगे तो हमने साइकिल के पुर्जों की ऊपर नीचे परीक्षा शुरू कर दी। फिर कुछ जी में आया तो उसका हैंडल पकड़कर चलने लगे। मगर दो ही कदम गए होंगे, ऐसा मालूम हुआ जैसे साइकिल हमारे सीने पर चढ़ी आती है। इस समय हमारे सामने गंभीर प्रश्न यह था कि क्या करना चाहिए, युद्ध क्षेत्र में डटे रहें या हट जाएँ। सोच विचार के बाद यही निश्चय हुआ कि यह लोहे का घोड़ा है, इसके सामने हम क्या चीज़ हैं, बड़े बड़े वीर योद्धा भी ठहर नहीं सकते। इसलिए हमने साइकिल छोड़ दी और भगोड़े सिपाही बनकर मुड़ गए। पर दूसरे ही क्षण साइकिल पूरे ज़ोर से हमारे पाँव पर गिर पड़ी और हमारी राम दुहाई बाजार के एक सिरे से दूसरे सिरे तक गूंजने लगी। उस्ताद लस्सी छोड़कर दौड़े आए और अन्य दयावान लोग भी जमा हो गए। सबने मिलकर हमारा पाँव साइकिल से निकाला। भगवान के एक भक्त ने दवा का डिब्बा भी उठाकर हमारे हाथ में दे दिया। दूसरे ने हमारी बगलों में हाथ डालकर हमें उठाया और सहानुभूति से पूछा, चोट तो नहीं आई? जरा दो चार कदम चलिए, नहीं तो खून जम जाएगा। तो इस तरह दूसरे दिन भी हम और हमारी साइकिल दोनों अपने घर से थोड़ी दूर पर जख्मी हो गए। हम लंगड़ाते हुए घर लौट आए और साइकिल साइकिल ठीक होने के लिए मिस्त्री के दुकान पर भेज दी। मगर हमारे वीर हृदय का साहस और धीरज तो देखिए, अब भी मैदान में डटे रहे। कई बार गिरे, कई बार शहीद हुए, घुटने तुड़वाए, कपड़े फड़वाए, पर क्या मजाल जो जीत छूट जाए। आठ नौ दिन में साइकिल चलाना सीख गए थे, लेकिन अभी उस पर चढ़ना नहीं आता था। कोई परोपकारी पुरुष सहारा देकर चढ़ा देता तो फिर साइकिल लिए जाते थे। हमारे आनंद की कोई सीमा न थी। सोचा, मार लिया मैदान हमने, दो चार दिन में पूरे मास्टर बन जाएँगे। इसके बाद प्रोफेसर, फिर प्रिंसिपल, इसके बाद ट्रेनिंग कॉलेज और तीन चार सौ रुपये की मासिक आमदनी। तिवारी जी देखेंगे और ईर्ष्या से जलेंगे।
उस दिन उस्ताद जी ने हमें साइकिल पर चढ़ा दिया और सड़क पर छोड़ दिया कि ले जाओ, अब तो तुम सीख गए। अब हम साइकिल चलाते थे और दिल ही दिल में फूले न समाते थे। मगर हाल यह था कि कोई आदमी सौ गज के फासले पर भी होता तो हम गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाना शुरू कर देते, साहब, बाईं तरफ़ हट जाइए। दूर फासले पर कोई गाड़ी दिख जाती तो हमारे प्राण सूख जाते। उस समय हमारे मन की जो दशा होती, वो तो बस परमेश्वर ही जानता है। जब गाड़ी निकल जाती, तब कहीं जाकर हमारी जान में जान आती। सहसा सामने से तिवारी जी आते हुए दिखे। हमने उन्हें भी दूर से ही अल्टीमेटम दिया, तिवारी जी, बाईं तरफ़ हो जाइए, वरना साइकिल आपके ऊपर चढ़ा देंगे। तिवारी जी ने अपनी छोटी छोटी आँखों से हमारी तरफ़ देखा और मुस्कुराकर कहा, जरा एक बात तो सुनते जाओ। हमने एक बार हैंडल की तरफ़, दूसरी बार तिवारी जी की तरफ़ देखकर कहा, इस समय बात सुन सकते हैं क्या? देखते नहीं हो, साइकिल पर सवार हैं। तिवारी जी बोले तो क्या जो लोग साइकिल चलाते हैं किसी की बात नहीं सुनते? बड़ी ज़रूरी बात है, जरा उतर आओ। हमने लड़खड़ाती हुई साइकिल को संभालते हुए कहा, उतर आएँगे तो चढ़ाएगा कौन? अभी चलाना सीखा है, चढ़ना थोड़े ना सीखा। तिवारी जी चिल्लाते रह गए और हम हम आगे निकल गए। इतने में सामने से एक तांगा आता दिखाई दिया। हमने उसे भी दूर से डांट दिया, बाईं तरफ़ भाई, बाईं तरफ़, अभी हम नए चलाने वाले हैं। तांगा बाईं तरफ़ हो गया। हम अपने रास्ते चले जा रहे थे। एकाएक पता नहीं घोड़ा भड़क उठा या तांगे वाले को शरारत सूझी। जो भी हो, तांगा हमारे सामने आ गया। हमारे हाथ पाँव फूल गए। जरा सा हैंडल घुमा देते तो हम दूसरी तरफ़ निकल जाते। मगर बुरा समय जब आता है तो बुद्धि पहले भ्रष्ट हो जाती है। उस समय हमें ख्याल ही नहीं आया कि हैंडल को घुमाया भी जा सकता है। फिर क्या था, हम और हमारी साइकिल दोनों ही तांगे के नीचे आ गए और हम हम तो बेहोश हो गए। जब हम होश में आए तो हम अपने घर में थे और हमारी देह पर कितनी ही पट्टियाँ बंधी थीं। हमें होश में देखकर श्रीमती जी ने कहा, क्यों, अब क्या हाल है? मैं ना कहती थी साइकिल चलाना नहीं सीख पाओगे। उस समय तो किसी की सुनते ही ना थे। हमने सोचा, लाओ सारा का सारा इल्ज़ाम तिवारी जी पर लगा दें और खुद साफ बच जाएँ। हमने कहा, यह सब उस तिवारी की शरारत है। श्रीमती जी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, यह तो तुम उसको चकमा दो जो कुछ जानता ही ना हो। उस तांगे पर मैं ही तो बच्चे को लेकर घूमने निकली थी कि चलो सैर भी कराएँगे और तुम्हें साइकिल चलाते भी देख आएँगे। हमने निरुत्तर होकर आँखें बंद कर ली। उस दिन के बाद फिर कभी हमने साइकिल को हाथ नहीं लगाया।
तो देखा दोस्तों, CYCLE KI SAVARI इतनी आसान भी नहीं, पर सच्चाई तो यही है कि इससे सस्ता, सुविधाजनक और आज की भाषा में कहें तो इको फ्रेंडली वाहन कोई दूसरा नहीं। ना ही पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों की फिक्र, ना ही रख रखाव की चिंता। बस जहाँ जाना हो साइकिल उठाए और चल दिए। आशा करती हूँ कि आपको लेखक सुदर्शन की यह कहानी पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि अगली कहानी आपको मिले सबसे पहले। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।